Hello and welcome to Let's Crack UPSC. My name is Pratik Nayak and I welcome you all on the largest YouTube platform for civil service preparation. नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है Let's Crack UPSC CSE के चैनल के ऊपर और मैं आप सबके साथ फिर से लेके आया हूँ ऑन द एनसीईआरटी टॉपिक्स। मैंने आपको प्रीवियस क्लास के अंदर एनसीईआरटी पढ़ाया था और हमने डिस्कस कर रहे थे स्टैंडर्ड नाइन्थ की एनसीईआरटी, जहां हम लोग वर्ल्ड हिस्ट्री को डिस्कस कर रहे हैं, Colonialism नाम की जो आइडियोलॉजी है उसको डिस्कस कर रहे हैं। But before as always like to introduce myself for the new students who just join the platform. मैं पिछले सात साल से पढ़ा रहा हूँ, हिस्ट्री, आर्ट एंड कल्चर मेरे कोर सब्जेक्ट्स है। इसके अलावा मैं गवर्नेंस और आईआर के ऊपर भी कमांड और एफिशिएंसी अपनी प्रोफिशिएंसी रखता हूँ। खैर कभी समय मिला तो उसके ऊपर भी डिस्कस करेंगे। आप सबका स्वागत है on the Let's Crack UPSC CSE channel. अब आपको लेट्स क्रैक यूपीएससी के साथ साथ मैं दूसरे प्लेटफॉर्म के बारे में थोड़ा बहुत परिचित करने की कोशिश करूंगा, वो है Unacademy plus. You might be aware about Unacademy plus, India का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। It's a paid platform I would say, इसकी फीस देनी पड़ती है, पर मैं आपको कहूंगा कि अगर आपको अपनी प्रिपरेशन को कॉम्प्रिहेंसिवली करना है तो आप जुड़ सकते हो हमारे साथ अनअकैडमी प्लस के ऊपर। यहाँ पे जो भी एजुकेटर्स पढ़ाते हैं वो इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर्स है। I am also one amongst them और मैं वहाँ पे कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स कराता हूँ पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडियन हिस्ट्री के ऊपर। So I take a comprehensive course on post independence Indian history. ये पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडियन हिस्ट्री के अंतर्गत मैंने अभी तक दस या करीबन आप पकड़ के चलिए कि सेवनटीन सेशंस प्लान किए हैं। और अगर आप सब्सक्रिप्शन लेने की प्लान कर रहे हो तो I suggest कि आप PNLIVE नाम का रेफरल कोड यूज़ करिए। Please use the referral code या डिस्काउंट कोड हम लोग कहते हैं। ये डिस्काउंट कोड अगर आपने यूज़ किया PNLIVE, आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा in your whole subscription fees. Unacademy plus का एडवांटेज ये है कि लाइव क्लासेस होते हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज होते हैं, आपको इनफैक्ट टेस्ट और क्विज भी मिल जाते हैं एंड अनलिमिटेड टाइम एक्सेस मिलेगा। लाइव और रिकॉर्डेड दोनों देख सकते हो, जितनी बार मन किया उतनी बार देखोगे। प्रीलिम्स और मेंस का कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज होगा। और मैं कहूंगा कि अगर आप आज सब्सक्रिप्शन ले रहे हो तो ऑप्शनल्स भी इसके अंदर कवर कर दिए जाएंगे। तो in fact if you are taking subscription before thirty first October twenty twenty तो आपको इसके अंदर ऑप्शनल का कवरेज भी हो जाएगा। तो प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल, इंटरव्यू तक की तैयारी यहाँ पे हो रही है। मेरी दो हज़ार से ज़्यादा स्लाइड्स आपको हैंडआउट के रूप में यहाँ पे अवेलेबल मिलेगी। Modern, ancient, medieval, post independence world, art and culture, every subjects are covered into this whole preparation जो मैं कराता हूँ। इसके सिवा इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर्स है, जितने भी टीचर्स यहाँ पे पढ़ाते हैं उन सब के क्लासेस, उन सब के कोर्सेज भी आप देख सकते हो। लाइव हो गए, रिकॉर्डेड हो गए, डाउट सॉल्विंग होगा। Every time you will be able to see the lectures. और आपको कोई भी डाउट होगा तो हम आपके लिए बैठे हैं, आप ज़रूर से हमारे साथ जुड़िएगा। इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर्स के साथ पढ़िए। एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए फ्रॉम द प्ले स्टोर और I would say the app stores, और उसके बाद आपके गोल को UPSC CSE चूज करिएगा। After choosing your goal as UPSC CSE, what you are supposed to do? You are supposed to select the subscription that you want. एक सब्सक्रिप्शन है प्लस सब्सक्रिप्शन, दूसरा है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के अंदर आपको एक एडवांटेज ये मिलता है कि पर्सनल कोच अपॉइंट किया जाता है अनअकैडमी की तरफ से, एक मेंटर दिया जाता है। तो एज ए टीचर तो मैं आपके साथ जुड़ा हुआ हूँ, पर एक, एक और इंडिविजुअल आपकी लाइफ के अंदर preparation की जो जर्नी है उसमें आपको हेल्प करेंगे। प्लस सब्सक्रिप्शन के अंदर आपको नॉर्मल जो क्लासेस और वो सब मिलेंगे वो तो इसके अंदर होगा ही आपका। आइकॉनिक में एक एडेड बेनिफिट आपका ये हो जाता है। प्लस सब्सक्रिप्शन आज की तारीख में जो फीस है उसमें जनरल स्टडीज़ और ऑप्शनल इन दोनों की कंबाइंड करके 12 मंथ की अगर आप फीस सब्सक्रिप्शन ले रहे हो तो 49,500 में कवर होगा। But if you use the referral code PNLIVE, तो PNLIVE यूज़ करने के बाद यही फीस 44,500 में कवर हो जाएगी, ठीक है। तो you will get benefit, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है। आप समझने की कोशिश करिए, करीबन चार पाँच हज़ार रुपये आपके डिस्काउंट हो जाएंगे, ठीक है, है ना। तो ये रेफरल कोड याद रखेगा, कोई भी आपको सब्सक्रिप्शन लेना हो 10% discount code should be PNLIVE for any kind of subscription that you want, ठीक है। तो 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन लीजिए, ज़रूर से आप हमारे साथ जुड़िएगा, या मैं कहूँगा 24 मंथ का भी ले सकते हो। 64,800 है, इसमें जीएस और ऑप्शनल दोनों हो जाएंगे। Unacademy के ऊपर करीबन 24 के आसपास टोटल ऑप्शनल सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं, उनमें से भी आप प्रिपेयर कर सकते हो। एक और नई कैटेगरी ऐड हुई है, वो है 3 इयर्स प्रिपरेशन। आप में से जितने भी स्टूडेंट्स जो सोच रहे हैं कि अभी मैं फर्स्ट ईयर में हूँ, मैं कॉलेज के अंदर हूँ, अभी मैं ट्वेल्थ जस्ट पास किया है, प्रिपरेशन करनी है, तो Unacademy के साथ जुड़िए, एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए। 81,000 रुपीज़ के अंदर जीएस और ऑप्शनल की अनलिमिटेड टाइम क्लासेस देख पाओगे। अगर आप आइकॉनिक लेने का प्लान कर रहे हो तो you can take the Iconic subscription as well. Iconic subscription 69,500 अभी है, और अगर आपने रेफरल कोड यूज़ किया एक साल के अंदर तो 62,500, दो साल का 96,300 और 3 इयर्स का है आपका 1,26,900 rupees. This will include the GS and optional subject. अगर आपने सब्सक्रिप्शन 31 अक्टूबर से पहले लिया तो, 31 अक्टूबर के बाद लोगे तो जीएस की अलग से फीस के पे करनी पड़ेगी, ऑप्शनल की अलग से फीस पे करनी पड़ेगी। इसके लिए मैं कहूँगा कि 31 अक्टूबर से पहले लो, आज ही ले लीजिएगा। I will suggest कि आजकल में ही आप प्लान कर दीजिए, तो it will be beneficial for you in the longer run, ठीक है। तो ज़रूर से आप ये सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, क्योंकि ऑप्शनल की फिर फीस आपको अलग से पे करनी है। इतने सारे ऑप्शनल्स Unacademy के ऊपर कराए जाते हैं, तो you can see history, polity जितने भी है, लिटरेचर है, PSIR है, ये सब ऑप्शनल है और, और भी ऑप्शनल ऐड होंगे, इंजीनियरिंग कैटेगरी के भी होंगे, मैथमेटिक्स भी ऑलरेडी हमारे पास अवेलेबल है, ठीक है। तो रेफरल कोड हमेशा यूज़ करेगा, discount code PNLIVE, this will give you 10% discount, ठीक है। आपको 10% जो डिस्काउंट है वो यही डिस्काउंट कोड के द्वारा मिलेगा। अगर आपको Unacademy के ऊपर डेमो देखना है, बहुत बच्चे मुझे पूछते हैं कि सर कैसे पढ़ाया जाता है, तो एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए और वहीं प्रोफाइल को सर्च करेगा, सर्च करेगा स्पेशल क्लासेस। ये फ्री क्लासेस होते हैं, ये फ्री क्लासेस के अंदर मैं बहुत सारे टॉपिक्स को करा, कवर करा हुआ है मैंने वहाँ पे Unacademy के ऊपर, ठीक है। वो देखोगे तो भी आपको बहुत मजा आएगी and you will be able to make up your mind कि सब्सक्रिप्शन लेना है कि नहीं लेना है। इस प्रकार की आपके डाउट सॉल्विंग होते हैं, डेडिकेटेड डाउट सॉल्विंग आपको सेशंस मिलते हैं, जहाँ पे आपके जो भी आंसर्स होंगे उसका हम लोग क्वेश्चंस होंगे उसके आंसर करने की कोशिश करेंगे। चलिए हम लोग बात कर रहे थे पिछले चैप्टर के अंदर, हमने चैप्टर नंबर 4 शुरू किया था और मैंने आपको पिछले क्लास के अंदर बताने की कोशिश की थी कि कैसे Colonialism नाम की जो आइडियोलॉजी है उसने इंडिया के ऊपर कैसे इम्पैक्ट किया और ख़ास करके इंडिया के अंदर जो फॉरेस्ट सोसाइटी है उसके ऊपर इम्पैक्ट करता है। और कल के क्लास के अंदर मैंने आपको बताया था कि Colonialism की डेफिनेशन क्या है। अगर आपको याद होगा तो we have discuss the definition of colonialism. उसके बाद मैंने आपको समझाने की कोशिश की थी कि Colonialism एक ऐसी आइडियोलॉजी है जो बहुत ही तकलीफ देती है इनफैक्ट, है ना, फॉरेस्ट के अंदर रहने वाले लोगों को, और फॉरेस्ट सोसाइटी को जो इम्पैक्ट करता है उसी के अंतर्गत मैंने आपको बताने की कोशिश की थी कि उसने किस तरह से डिफॉरेस्टेशन करने की कोशिश की है ना। तो इन द प्रीवियस सेशन हमने आपको बताया था कि deforestation was one of the major outcomes of the colonialism. Deforestation क्या होता है दोस्तों? तो जब जंगलों को साफ किया जाता है तो उसी को ही हम लोग क्या कहेंगे, डिफॉरेस्टेशन कहेंगे। समझे आप लोग, ठीक है, है ना। तो Colonialism की जो सबसे बिग इम्पैक्ट थी वो थी डिफॉरेस्टेशन की। और डिफॉरेस्टेशन कैसे किया जाता है तो मैंने आपको बताया था कि हाउ इट वाज डन, उसके पीछे की मैंने आपको स्टोरी बताई थी। और अगर आपको प्रीवियस क्लास की स्टोरी याद है, if you are able to recall the story of the previous class that we have discussed, तो मैंने आपको बताया था कि एक तो लैंड को इम्प्रूव करना था इनको, और क्यों इम्प्रूव करना था, क्योंकि ये लोग चाहते थे कि कल्टीवेशन के अंदर लैंड को लाया जाए, कल्टीवेशन के लिए लैंड को लाया जाए। और कल्टीवेशन किसका किया जाएगा साहब, ठीक है ना, कैश क्रॉप्स का, कैश क्रॉप्स का और साथों साथ फूड क्रॉप्स का साहब, ठीक है। तो जंगल को साफ किया गया इनफैक्ट इसके कारण। दूसरा हमको मिलता है वो है आपकी इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट के लिए, और इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर हम लोग ज़रूर से ब्लेम करेंगे रेलवेज़ में, क्योंकि रेलवेज़ के लिए इन्होंने स्लीपर्स का यूज़ किया था। मैंने आपको कल के क्लास के अंदर बताया था कि पटरी के नीचे जो आड़े पट्टे लगते हैं बेसिकली जो लकड़े से बने होते हैं और उसका उपयोग किया जाता था for the supporting of the rail tracks, है ना। इसके साथ साथ मैंने आपको रेलवेज में फ्यूल के लिए भी बताया था, और मैंने आपको बताने की कोशिश की थी कि जो कोयला होता है और कोयले के साथ साथ आपको लकड़ा भी जलाने के लिए काम में आएगा साहब, ठीक है। इसके सिवाय तीसरा जो पॉइंट था वो मैंने आपको बताया था प्लांटेशन एग्रीकल्चर। और प्लांटेशन एग्रीकल्चर के अंतर्गत इंडिया के अंदर कुछ कुछ प्रकार के ट्रीज को इंट्रोड्यूस करना, प्लांटेशन एग्रीकल्चर के अंतर्गत मैंने आपको बताया था कि इन्होंने जो जो भारतीय आ, हम हम लोग कह सकते हैं कि जो जो खेती की पद्धति थी उसमें कमर्शियल क्रॉप्स को tea, coffee, rubber, sugar cane, jute जैसे क्रॉप्स को इंट्रोड्यूस करना, और इंडिगो मैंने आपको कल के क्लास के अंदर बताया था एग्जाम्पल ऑफ इंडिगो। ये सब चीज़ों के कारण हमको प्लांटेशन सेक्टर का भी काफ़ी सारा एक्सप्लोइटेशन मिलेगा, ठीक है। तो इन द प्रीवियस सेशंस हमने जो प्रीवियस क्लास लिया था वो प्रीवियस सेशंस के अंदर इतनी पॉइंट्स को डिस्कस कर लिया था, ठीक है। तो आप में से जो जो बच्चे नए आए हैं उनको थोड़ा बहुत ये चैप्टर का जब इंट्रोडक्शन कराया था तो मैंने आपको पीछे बैकग्राउंड के अंदर एनसीईआरटी ने क्या क्या बातें लिखी है उसके बारे में बताया था। एनसीईआरटी के अंतर्गत ही हमने देखने की कोशिश की थी कि कैसे हाथियों का उपयोग किया जाता था, कैसे नदी के अंदर लकड़े जो है वो फ्लोट करके एक जगह से दूसरी जगह भेजे गए थे, और जंगलों को बुरी तरह से साफ किया जाता है, इंक्लूडिंग जंगल को जब साफ किया जाता था तो रास्ते भी इनफैक्ट इन्होंने बनाए, और रास्ते बना बना के भी eventually over a period of time जो है डिफॉरेस्टेशन करने की कोशिश की साहब, ठीक है। अब आप समझने की कोशिश करिए, ठीक है। तो आपकी सबसे पहली इम्पैक्ट जो थी, आपकी सबसे पहली जो इम्पैक्ट थी, हमने आपको प्रीवियस क्लास के अंदर बताया, वो थी डिफॉरेस्टेशन, ठीक है। डिफॉरेस्टेशन के बारे में आपको डाउट नहीं रहना चाहिए। दूसरी इम्पैक्ट जो Colonialism की रहती है, Colonialism की जो दूसरी इम्पैक्ट रहती है, जो फॉरेस्ट के ऊपर इम्पैक्ट होती है, वो है कमर्शियल फॉरेस्ट्री का ग्रोथ होना। अब आप समझने की कोशिश करें, मैं आपको बहुत इंटरेस्टिंगली शब्द बता रहा हूँ साहब, ठीक है। कमर्शियल फॉरेस्ट्री, ठीक है। अब आप फॉरेस्ट्री एज अ साइंस को थोड़ा बहुत जानते होंगे, तो फॉरेस्ट्री क्या है पहले ये बताइए साहब, ठीक है। तो the study of the forest and I would say the use of the forest in optimum way, उसकी जो स्टडी की जाती है और उसका जो एप्लीकेशन होता है उसे हम लोग फॉरेस्ट्री के रूप में पहचानते हैं ना। तो जो UPSC के अंदर ये इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज के एग्जाम देने वाले मेरे स्टूडेंट्स हैं, तो वो लोग ये फॉरेस्ट्री के साथ जब प्रिपरेशन कर रहे होते हैं तो उनको ये सब फॉरेस्ट के बारे में और उसके बारे में थोड़ा बेसिक्स और ये सब पता होना चाहिए साहब, ठीक है। अब मैं आपको फॉरेस्ट्री के बारे में ये क्यों बता रहा हूँ, why I am basically asking you about the forestry as a topic, और उसका इंटेंशन क्या है आपको ये फॉरेस्ट्री के बारे में पढ़ाने का, ठीक है। फॉरेस्ट्री जो है उसके अंदर कमर्शियलाइजेशन लाना, उसका मतलब क्या होता है, आप समझने की कोशिश करिएगा साहब, ठीक है, है ना। तो ये कैसे होता है, ये क्यों होता है और इसका मतलब क्या है, इसके ऊपर से तीन प्रकार के क्वेश्चन आ सकते हैं। इसमें आपको प्रीलिम्स का भी क्वेश्चन आएगा और मेंस के अंदर तो आपको ओवरऑल पूछ देगा इंपैक्ट की भाई क्या इसकी सिग्निफिकेंस होती है, ठीक है। तो आप जब जब ये कमर्शियल फॉरेस्ट्री की बात करोगे, ये हाउ व्हाट वाई की जब कंसेप्ट के ऊपर जब जाओगे, तो आपको पिक्चर क्लियर होना चाहिए कि यहाँ से गोल गोल घुमा के ये दो तीन टॉपिक्स के ऊपर ये पूछ सकता है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, what you are suppose to do now, हाँ आपको क्या करना है इसके अंतर्गत, तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो कमर्शियलाइजेशन हुआ है, when the commercialization of the forest and the forest resources took place, तो इसी के अंतर्गत इन इन इनफैक्ट है ना, जो एग्जिस्टिंग आपकी जो फॉरेस्ट हुआ करते थे, ये एग्जिस्टिंग फॉरेस्ट को इन्होंने तोड़ा या उसको क्लीन किया और उसके अंदर हम लोग कहेंगे कि न्यू स्पीसीज को इंट्रोड्यूस किया। किसको इंट्रोड्यूस किया? न्यू स्पीसीज का इंट्रोड्यूस करना। और न्यू स्पीसीज को इंट्रोडक्शन करने के साथ साथ हमको क्या देखने को मिल रहा है, न्यू स्पीसीज को इंट्रोडक्शन करने के साथ साथ हमको देखने को मिल रहा है कि ये जो फॉरेस्ट्री का जो पूरा का पूरा आइडिया था, ये जो फॉरेस्ट्री का पूरा का पूरा आइडिया था, वहाँ से इन्होंने पैसे बनाने की शुरुआत करने, समझे आप लोग, ठीक है, है ना। तो मनी मेकिंग जो ऑब्जेक्टिव है, ये मनी मेकिंग ऑब्जेक्टिव वो फॉरेस्ट्री से शुरू होगा, समझे आप लोग, ठीक है। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत के अंदर अलग अलग प्रकार के झाड़ों को इंट्रोड्यूस किया, ठीक है। साइंटिफिक फॉरेस्ट्री, सोशल फॉरेस्ट्री के अलग अलग प्रकारों को लाया गया, ठीक है। तो ये जो चैप्टर है, ये चैप्टर का जो सेकेंड मोस्ट इंपैक्ट आपको मिलता रहता है वो है the rise of the commercial forestry, ठीक है। तो कॉलोनियलाइजेशन के कारण या Colonialism करके जो आइडियोलॉजी है, ये आइडियोलॉजी के कारण आपके जंगल की जो प्रक्रिया है, जंगल के अंदर जो बेसिकली जड़ी बूटियाँ उग रही थी वो सबको तोड़ा गया और फिर अंग्रेज़ों ने अपने झाड़ पान को उगाने की शुरुआत की, जिसे हम लोग कमर्शियल फॉरेस्ट्री के रूप में पहचानेंगे साहब, ठीक है। अब आप समझने की कोशिश करिए, हमने प्रीवियस सेक्शन के अंदर आपको बताया था कि अंग्रेज़ों को बेसिकली जो चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी वो थी आपकी फॉरेस्ट का उपयोग, और वो मेनली किसके लिए किया जा रहा था, शिप्स एंड रेलवेज के लिए किया जा रहा था। सो एवरीवेयर जितना भी शिपिंग इंडस्ट्री का ग्रोथ हुआ, जितना भी रेलवे इंडस्ट्री का ग्रोथ हुआ, इन दोनों विस्तारों के अंदर हमको आ, क्या देखने को मिल रहा है कि ये जो इन इनफैक्ट पूरी की पूरी जो जो सिस्टम है इनकी साहब, ठीक है, क्या कहते हैं ब्रिटिश की जो जो हम लोग हम लोग उसको कंसीडर कर सकते हैं काइंड ऑफ कमर्शियलाइजेशन की जो सिस्टम है, उसमें इन्होंने रेलवे की पटरियाँ बहुत सारी डाली थी साहब, ठीक है। अब ब्रिटिशर्स को ऐसा लग रहा था कि ये जो फॉरेस्ट है, फॉरेस्ट के ऊपर जो यूजेज राइट होने चाहिए, यूजेज राइट का मतलब है कि जंगल के अंदर की जो जड़ी बूटियाँ है वो एक्सक्लूसिवली ब्रिटिश के लिए ही होनी चाहिए, समझे कि नहीं समझे, है ना। अंग्रेज़ों को मानना था कि ये जंगल के ऊपर अधिकार हमारा है। अब प्रॉब्लम क्या था साहब, ठीक है, फॉरेस्ट के ऊपर बहुत सारे लोकल पीपल डिपेंडेंट थे साहब। फॉरेस्ट के ऊपर ही अगर आप देखोगे तो जब रेलवे का डेवलपमेंट हुआ तो बहुत सारे कॉन्ट्रैक्टर्स ने भी जंगलों को साफ करना शुरू कर दिया। गेटिंग my point, है ना। अब लोकल पीपल के अंदर हमको कौन मिलते हैं साहब, बहुत सारे ट्राइबल्स मिलेंगे। We find multiple tribals who are living in the forest area, right. तो क्या किया अंग्रेजों ने कि जब पावर के ऊपर ये लोग आते हैं तो इन्होंने बेसिकली फॉरेस्ट का एक्सक्लूसिव राइट गेन करने की शुरुआत की, ठीक है। And this is one of the reasons NCERT कहती है कि the British were worried that the use of the forest by the local people, वहां के जो स्थानिक लोग थे, कौन थे लोकल पीपल में सब ट्राइबल्स आएंगे, and the reckless felling of trees by the traders would destroy the forest. अब देखो अंग्रेजों को डर ये था कि जंगल टूट जाएगा, और जंगल टूटने का जो कारण है वो बेसिकली अंग्रेजों ने ऐसा ब्लेम किया कि कॉन्ट्रैक्टर्स के कारण होगा या लोकल पीपल के द्वारा होगा। अब देखो ट्राइबल कम्युनिटी जो है वो हमेशा सस्टेनेबल वे ऑफ लिविंग के अंदर जी जाती है साहब, ठीक है। ट्राइबल्स ने इनफैक्ट जो भी जंगलों को साफ किया वो एक ही चीज के लिए करते थे, वो कौन सा था, slash and burn cultivation. You might be aware about jhuming, इसको हम लोग झूम के रूप में पहचानते हैं। स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन जो है वो झूम का एक प्रकार है, you might be aware about this, है ना। तो ये जितना भी स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन आपका यहाँ पे हो रहा है उसके कारण अंग्रेजों को ऐसा लग रहा था कि ये जो ट्राइबल लोग है और यहाँ की जो लोकल पॉपुलेशन है ये सब कुछ तोड़ ताड़ देगी, ये सब कुछ है ना उड़ा देगी और इसके कारण फिर इश्यूज क्रिएट हो जाएंगे। गेटिंग my point. अब सच्चाई ये नहीं थी, अब सच्चाई अगर आप समझोगे तो ये नहीं थी, ट्राइबल्स को अपना वे ऑफ स्टाइल पता था कि भाई वो जंगल को तोड़ेंगे नहीं, उस तरह से डिस्ट्रॉय नहीं करेंगे साहब, ठीक है। So hence the British decided to invite a German expert called Dietrich Brandis. इसका नाम याद रखेगा साहब, ठीक है, है ना। कभी कभी नेम आते हैं, पर्सनालिटी के ऊपर से नाम आते रहते हैं। एनसीईआरटी के अंदर जितनी भी पर्सनालिटी का नाम दिया गया है उसको याद रखने की जरूरत होती है साहब, ठीक है। और इसको basically inspector general of forest बनाया जाता है। अब आप समझने की कोशिश करिए, A German expert regarding the forestry was introduced in India. Mister Brandis नाम था इनका साहब, ठीक है, क्या नाम था, डाइट्रिच ब्रैंडिस नाम था इनका। और इनको इंस्पेक्टर जनरल ऑफ फॉरेस्ट बनाया गया। इनको बोला गया कि साहब आप हमको बताइए कि इंडिया में किस प्रकार की फॉरेस्ट और फॉरेस्ट के रिसोर्सेज है उसका ऑप्टिमम यूज़ करना चाहिए साहब, ठीक है। ये जो ब्रैंडिस है, ब्रैंडिस ने एक प्रॉपर सिस्टम को इंट्रोड्यूस कराया और ब्रैंडिस ने बेसिकली डिसाइड कराया कि देखो इंडिया के अंदर खेती का कैसे यूज़ करना, एग्रीकल्चर फॉरेस्ट का कैसे यूज़ करना है साहब, ठीक है। तो अंग्रेज़ों ने फॉरेस्ट का जो है वो यूजेज राइट बदलने के लिए एक्सपर्ट्स की मदद ली। ये एक्सपर्ट्स के अंदर मिस्टर ब्रैंडिस को इंट्रोड्यूस कराया और ब्रैंडिस मूलभूत रूप से अगर आप देखोगे तो उसको इंस्पेक्टर जनरल ऑफ फॉरेस्ट का दर्जा दिया गया। इसको बोला गया कि ये जो वन विभाग है, इसको वन विभाग कहते हैं ना साहब, ठीक है ना, तो ये जो वन विभाग है उसका अध्यक्ष है, this person is the head of the one विभाग और the forest department, and because he is the head of the forest department, one विभाग का अध्यक्ष है, तो उसका काम क्या है कि फॉरेस्ट को कंजर्व करना और बेसिकली उसकी जो मैनेजमेंट है वो सब करना। अब आप समझने की कोशिश करिएगा कि कोई भी चीज़ का अगर आपको मैनेजमेंट करना है, उसका कंजर्वेशन करना है, उसके लिए लीगल बैकिंग चाहिए साहब, ठीक है। अंग्रेज लोग चाहते थे कि कोई भी चीज़ जो है वो भारत के अंदर रूल ऑफ लॉ के मुताबिक चलनी चाहिए। समझ में आया कि नहीं आया? देखो अंग्रेज़ों की एक चीज़ बहुत ही सिग्निफिकेंट थी। अंग्रेज़ों ने बेसिकली एक चीज़ को इंडिया में इंट्रोड्यूस कराया था as a part of administration, जिसे हम लोग कहेंगे रूल ऑफ लॉ साहब, ठीक है। अब ये रूल ऑफ लॉ क्या है, तो you might be aware about rule of law साहब, है ना। तो विधि का शासन, कानून का शासन, तो एक ऐसी शासन पद्धति जहां पे कानून सबसे सर्वोच्च है, the law is the supreme, है ना, and because law is the supreme, law सबसे सुप्रीम एंड सर्वोच्च है, तो इसी के ही आउटकम के रूप में हमको देखने को मिलता है कि कोई भी चीज इंट्रोड्यूस कराएंगे वो कानून के द्वारा होगी। जैसे रॉलेट एक्ट के बारे में आपको पता होगा, 1919 के अंदर आया था, 1919 के अंदर रॉलेट एक्ट क्या था, वो रूल ऑफ लॉ का ही एक एग्जाम्पल था। उसी तौर के ऊपर अगर आप मुझे पूछोगे कोई दूसरे पर्सपेक्टिव में, जैसे डिफेंस ऑफ इंडिया एक्ट एक आया था 1915 के बाद, ठीक है ना, रॉलेट के जस्ट पहले, वो भी रूल ऑफ लॉ था। ये इसके पहले प्रेस एक्ट आया था। तो अंग्रेज हर एक चीज़ को रूल ऑफ लॉ के अंदर मानते थे। अंग्रेजों को पता चला कि भारत के अंदर अगर फॉरेस्ट को कंजर्व करना है और अपने खुद के फायदे के लिए करना है तो उसका लीगल बैकिंग रहना चाहिए। क्यों? क्योंकि कल उठ के अगर लोकल पीपल झाड़ को काटेंगे, कल उठ के अगर कॉन्ट्रैक्टर्स ये है ये झाड़ को गिराने की कोशिश करेंगे तो उनको पनिश किया जा सकता है। गेटिंग माय पॉइंट, है ना। तो हमारे पास एक लीगल बैकिंग होगी। तो अंग्रेजों ने क्या किया साहब, फॉरेस्ट को लेके इन्होंने लॉज पास करने शुरू कर दिए। गेटिंग माय पॉइंट, है ना। तो क्या हो रहा है आप समझने की कोशिश करिए दोस्तों। हाँ, when the British came to power, first of all they took the control of the forest. पहले तो इन्होंने फॉरेस्ट का कंट्रोल ले लिया। एक साइड के ऊपर डिफॉरेस्टेशन को बढ़ावा दिया गया जहां जहां उनको जरूरत थी, जहां जहां उनको लग रहा था कि लोकल पीपल को सबसे ज्यादा फायदा हो रहा है जंगल से, वहां से लोकल लोगों को हटा दो, ठीक है, you remove the local people out of the forest, है ना। तो ये जो सिचुएशन क्रिएट की जाती है, all the situation that was created by the British, Britishers ने फॉरेस्ट को पूरी तरह से अपने हाथ में लेने के लिए, फॉरेस्ट रिसोर्सेज को अपने कंट्रोल में करने के लिए क्या कर रहे हैं साहब, ये सब चीज़ों को अपने काबू में ले लिया साहब, ठीक है। और इसी के कारण इन्होंने एक लीगल पर्सपेक्टिव उसके पीछे बनाया और रूल्स बनाने की शुरुआत की, जहां पे फॉरेस्ट रिसोर्सेज को कैसे यूज़ करना है, फॉरेस्ट रिसोर्सेज को कैसे नहीं यूज़ करना है, उसको लेके इन्होंने नियम तैयार कर दिए, ठीक है। अब देखने की कोशिश करी, इन्होंने नियम बनाए, इन्होंने रूल्स बनाए, इन्होंने रेगुलेशन बनाए। अब रूल्स रेगुलेशन ये सब कुछ बनाया, उसका मतलब क्या होता है, what do you mean by that? उसका मतलब ये होगा, now the British will be making multiple laws, now the British will be making sure कि ये जो लॉज है इसके द्वारा पूरी तरह से इनफैक्ट ना सिस्टम उनके काबू में रहे साहब, ठीक है। और बोल दिया जाएगा कि आज के बाद आप जंगल के अंदर कोई झाड़ को तोड़ नहीं सकते, आप वहाँ पे अपने जानवरों को चराने के लिए नहीं लेके जा सकते, और अगर आपने ये सब करने की कोशिश की है तो आपकी पनिशमेंट की जाएगी। क्यों? क्योंकि उनको टिम्बर प्रोडक्शन बढ़ाना था। टिम्बर प्रोडक्शन क्यों बढ़ाना था? क्योंकि रेलवेज, ब्रिटेन में इंडस्ट्रियलाइजेशन, ब्रिटेन में शिपिंग इंडस्ट्री का ग्रोथ हो रहा था, उन सब के अंदर भारत का लकड़ा चाहिए होगा साहब, ठीक है। तो अंग्रेज़ों ने भारत में एक जो scientific perspective agriculture sorry forestry के अंदर लेके आया था, when they came up with the forestry, forestry के अंदर जो साइंटिफिक एग्रीकल्चर का जो पर्सपेक्टिव है और साइंटिफिक फॉरेस्ट्री का जो पर्सपेक्टिव है, उसके पीछे की आ, कहानी यही है कि साहब इन इन इनफैक्ट ये अपने रिसोर्सेज को अपने काबू से बाहर लेके जाने की कोशिश आ, कर रहे थे साहब, ठीक है, है ना। So this is one of the reasons इन्होंने बोल दिया कि कोई भी इंसान अगर झाड़ को काटने की कोशिश करेगा तो उसको पनिश किया जाएगा। And this is one of the reasons we find कि ये जो अंग्रेज़ थे, ये अंग्रेज़ों ने पूरी तरह से जो पूरी की पूरी फॉरेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन है अपने हाथ में ले ली। अब आप समझने की कोशिश करिए, फॉरेस्ट इतने बड़े विस्तार में था, मतलब कितना था साहब, ठीक है ना। इंडिया के अंदर उस टाइम पे 1860s के आसपास more than 70% of the area was under the forest साहब, ठीक है। करीबन 60-70% से ज़्यादा विस्तार फॉरेस्ट में था। आज ये 20-25% के आसपास चल रहा है। हमारी नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी का टारगेट ये है कि one third of the India should be under the forest साहब, one third of the area should be under the forest. बाकी सब रीजन्स के अंदर 33% तो करने का अभी अभी हमारा ऑब्जेक्टिव है साहब, ठीक है। उस टाइम पे 1850 60s के आसपास का पीरियड अगर आप देखोगे तो ऑलमोस्ट 70% के आसपास का एरिया आपको फॉरेस्ट्री के अंदर मिलेगा। अंग्रेज़ों ने क्या किया साहब, ये जो फॉरेस्ट्री का जो पूरा का पूरा डायमेंशन बनाना था, इसके लिए इन्होंने जो जो फॉरेस्ट का फ्रेमवर्क है बनाने की शुरुआत की। अब पहले तो रूल ऑफ लॉ लेके आ गए, कानून बनाने की बात की, और साथों साथ ये कानून को लागू करने के लिए ऑफिशियल्स को अपॉइंट किया साहब, ठीक है, है ना। क्योंकि रूल ऑफ लॉ को इम्प्लीमेंट करना, कोई भी कानून की प्रक्रिया को इम्प्लीमेंट कराने के लिए उसको एग्जीक्यूट कराने के लिए आपको कोई ना कोई ऑफिशियल चाहिए कि नहीं चाहिए साहब, है ना। तो एग्जीक्यूटिव के रूप में अंग्रेजों ने क्या किया साहब, इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज को इंट्रोड्यूस करवाया। समझ में आया कि नहीं आया साहब, ठीक है ना। जैसे आज की तारीख में UPSC के अंदर भी आपको पता होगा कि आप जो प्रीलिम्स की एग्जाम देते हो वो सिविल सर्विसेज और फॉरेस्ट सर्विसेज की कंबाइंड प्रीलिम्स है। You might be aware about this case कि whenever you appear for the UPSC prelims, तो UPSC प्रीलिम्स की खासियत ये है कि आपकी फॉरेस्ट सर्विसेज और सिविल सर्विसेज की कंबाइंड एग्जाम ली जाती है साहब, ठीक है। अभी प्रेजेंटली, पहले थोड़ा अलग था। इनफैक्ट पहले इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज आज़ादी के बाद हमको डिसॉल्व कर दी गई थी क्योंकि फॉरेस्ट जो है वो स्टेट लिस्ट के अंदर डाला गया। बट वंस अगेन जब 1970s के पीरियड के अंदर फॉरेस्ट को हमने कॉन्करेंट लिस्ट के अंदर डाला, ठीक है, वंस अगेन हमारे इंडिया के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ, उसके बाद फॉरेस्ट सर्विसेज को ऑल इंडिया सर्विसेज का दर्जा दिया गया है ना। तो we find कि इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज सबसे पहले 1864 के अंदर बनती है। कौन से साल में? 1864 के अंदर साहब, ठीक है। अगर आपको याद होगा तो इंडियन सिविल सर्विसेज कब बनी थी? When was the Indian civil services establish साहब? इंडियन सिविल सर्विसेज एस्टेब्लिश की जाती है इन द ईयर 1861 साहब, ठीक है, है ना। इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज एस्टेब्लिश की जाती है 1864 के अंदर साहब, ठीक है। अब आप समझने की कोशिश करिए, you try to understand the Britishers were very smart. Britishers ने इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज की एस्टेब्लिशमेंट की और उसके बाद एक कानून लेके आया। कौन सा कानून लेके आया साहब? इंडियन फॉरेस्ट एक्ट, सबसे पहला कानून, याद रखेगा कौन से साल का है ये, प्रीलिम्स के अंदर क्वेश्चन आएगा साहब, ठीक है, 1865 का। अब देखो एनसीईआरटी के अंदर मैं आपको फैक्ट भी करा रहा हूँ, मैं आपको टेंटेटिव क्वेश्चंस बता देता हूँ कि सबसे पहले फॉरेस्ट सर्विसेज की स्थापना कब हुई थी, याद रखेगा, ये आपका प्रीलिम्स का क्वेश्चन है। Very important fact my friend, very important fact. हाँ, ये फैक्ट के ऊपर से क्वेश्चन बनेगा दोस्तों साहब, ठीक है। दूसरा एक और कानून कौन सा? Indian forest act of 1865, this is also very important fact. So you can imagine कि ये दोनों की दोनों पॉइंट से हमको पता चलता है कि अंग्रेजों ने भारत में एक फॉरेस्ट मैनेजमेंट, फॉरेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन के लिए एक हायरार्की क्रिएट की। ये हायरार्की का इंपॉर्टेंस यही था कि इंडिया के अंदर जो फॉरेस्ट रिसोर्सेज है उसके ऊपर अंग्रेजों का दबदबा बना रहा है साहब, ठीक है। अब फॉरेस्ट के ऊपर ये लोग रिसर्च करना चाहते थे, they were basically trying to research, they were trying to introduce new new variety of plants and I would say species of different different vegetations जो इंडिया में इंट्रोड्यूस की जा सकती है, खास करके पहाड़ी विस्तारों के अंदर जहां कमर्शियलाइजेशन है साहब, ठीक है। अब फॉरेस्ट के अंदर रिसर्च एंड डेवलपमेंट करने के लिए और उसको लेके एक थोड़ा अच्छा खासा साइंटिफिक डेवलपमेंट हो, इसके लिए इन्होंने एक, एक और इंस्टीट्यूशंस बनाया जिसका नाम है imperial forest institute at Dehradun. इसको आज की तारीख में नेशनल फॉरेस्ट एकेडमी के रूप में पहचाना जाता है साहब, है ना। IGNFA, Indira Gandhi national forest academy साहब, ठीक है, है ना। सबसे पहला जो था उसका नाम था इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, अंग्रेजों का था, इसके लिए imperial forest research institute FRI के रूप में पहचानते हैं। कहाँ पे है साहब? देहरादून के अंदर है।
1906 के अंदर था साहब, इसकी एस्टैब्लिशमेंट की गई थी, ठीक है। तो ये भी एक आपका तीसरा प्रीलिम्स के रिलेटेड फैक्ट हो गया। अब आप देखिए कि एनसीईआरटी को कैसे पढ़ना है वो चीज़ मैं आपको समझा रहा हूँ। अब ये आपका एनसीईआरटी का क्रक्स है। Whenever you read NCERT आपको इसी तरह से आपको पढ़नी होगी। एनसीईआरटी के अंदर आपको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए कि कौन सी चीज़ों को हटाना है, कौन सी चीज़ों को इंक्लूड करना है, कैसे करना है साहब, ठीक है ना। तो इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट देहरादून के अंदर 1906 के अंदर बनाई जाती है। ये 1906 के अंदर इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट को बनाने का इंटेंशन ये था कि यहाँ पे साइंटिफिक वे के अंदर फॉरेस्ट्री का ग्रोथ होगा। अब आप समझिए कि इन्होंने साइंटिफिक वे के अंदर फॉरेस्ट्री का जो ग्रोथ होना था वो ऐसा नाम दिया, पर सच्चाई ये नहीं थी कि यहाँ पे साइंटिफिक वे के अंदर सब चीज़ें होगी साहब, ठीक है ना। तो you see कि यहाँ पे एनसीईआरटी के अंदर लिखते हैं कि the system they thought was here called as the scientific forestry, but many people now including the ecologist, आज की तारीख के अंदर जो भी आपके पर्यावरण शास्त्री है वो कहते हैं कि ये सिस्टम बिल्कुल भी साइंटिफिक नहीं है साहब, ठीक है। This system is not at all scientific. हाँ, तो ये सब चीज़ों से हमको समझ में आता है, ये सब चीज़ों से हमको समझ में आता है कि इनफैक्ट जो साइंटिफिक पर्सपेक्टिव नहीं है, इकोलॉजिस्ट भी मानते हैं, ऐसा क्यों कहते हैं साहब, ठीक है, है ना। तो उसके पीछे की कहानी यही मिलती है कि साइंटिफिक फॉरेस्ट्री के अंदर जो नेचुरल फॉरेस्ट्री, ये नेचुरल फॉरेस्ट जो थे उनको काटने की जो परिस्थिति और प्रक्रिया थी वो कभी भी इनफैक्ट आती नहीं है। आप समझने की कोशिश करिए, अंग्रेज़ों ने भारत के अंदर नेचुरल फॉरेस्ट को काटा और उसकी जगह आर्टिफिशियल प्लांटेशन लगाने की शुरुआत की। मैंने आपको कल के क्लास के अंदर भी बताया था कि जो भी चीज़ थी वहाँ पे आर्टिफिशियल वेजिटेशन को क्रिएट किया जाता था। ये आर्टिफिशियल वेजिटेशन का मतलब है कि ये न्यूली इंट्रोड्यूस था, ये इंडिया का लोकल नहीं था। They were not basically local in India, they were brought from some other countries, they were brought from some other land साहब, ठीक है, है ना। तो ये सब सिचुएशंस में अंग्रेज़ों ने पूरी तरह से जो फॉरेस्ट की जो सिस्टम है, ये फॉरेस्ट के सिस्टम को अपने कंट्रोल में लेने की कोशिश की। उसी के ही दो फोटोग्राफ दिए गए हैं। दियोदर का प्लांटेशन दिख रहा है आपको कहाँ पे, कांगड़ा के अंदर 1933 के अंदर इंडियन फॉरेस्ट रिकॉर्ड का है, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि दियोदर के ट्रीज कहाँ पे मिलते हैं, इनमें से कौन सी लोकेशन के अंदर मिलते हैं, ठीक है, है ना। तो एटलीस्ट आपको मैच द फॉलोइंग के अंदर जब क्वेश्चन आएगा प्रीलिम्स के अंदर, या आपको स्टेटमेंट बेस के अंदर क्वेश्चन आ जाएगा, या आपको इसके अंदर से एक और क्वेश्चन बनेगा वो है ट्रू एंड फॉल्स का क्वेश्चन, तो आपको पता होना चाहिए कि क्या इसका सिग्निफिकेंस है, गेटिंग अ पॉइंट, है ना। दूसरा, one isle of manage poplar forest in the Tuscany, Italy की अंदर बात की गई है साहब, ठीक है। Poplar forest are good for the timber, ये टिम्बर के लिए अच्छे होते हैं साहब, ठीक है, है ना। दूसरी इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि they are not use for leaves, fruits और अदर प्रोडक्ट्स साहब। ये लोग है ना स्ट्रेट लाइन की तरह दिखते हैं, यूनिफॉर्म हाइट के अंदर है साहब, ठीक है। ये जितने भी झाड़ है उसकी हाइट फिक्स होती है, उसकी जो फीचर्स है वो फिक्स होती है, इसके लिए इसको साइंटिफिक फॉरेस्ट्री के रूप में कंसीडर किया गया है, ठीक है, है ना। तो ये एनसीईआरटी बताती है कि why it was considered scientific forestry, उसके पीछे का कारण यही था साहब, ठीक है। अब आप समझने की कोशिश करिए, यू ट्राई टू अंडरस्टैंड।
मैं आपको बता रहा हूँ कि इंडिया के अंदर जो फॉरेस्ट साइंसेज है और फॉरेस्ट का जो डेवलपमेंट हुआ, उन सब के अंदर हमको एक चीज़ मिल रही है कि अंग्रेज़ों ने साइंटिफिक फॉरेस्ट्री को इंट्रोड्यूस कराया। ये साइंटिफिक फॉरेस्ट्री के द्वारा कमर्शियलाइजेशन की शुरुआत होती है साहब, ठीक है। अब आप समझने की कोशिश करिए कमर्शियलाइजेशन कैसी होगी साहब, ठीक है। ये कमर्शियलाइजेशन जो होती है इसे हम लोग कहते हैं प्लांटेशन के अंतर्गत फॉरेस्ट को डेवलप करना साहब, ठीक है। कैसे करेंगे? In this place one type of tree was planted in a straight rows. अब ये क्या है मैं आपको समझाता हूँ एक्चुअली साहब, ठीक है। तो let me go back to the one more time and let me explain you कि कैसे इंडिया के अंदर फॉरेस्ट्री को चेंज किया गया। अंग्रेज़ों ने जो साइंटिफिक फॉरेस्ट्री की डेफिनेशन दी थी वो क्या बताया था साहब, ठीक है। साइंटिफिक फॉरेस्ट्री के अंदर इन्होंने डिफाइन क्या किया था साहब? अंग्रेज़ों ने ये बताया कि पहले रिमूवल ऑफ एग्जिस्टिंग फॉरेस्ट, आपकी जो भी इनफैक्ट एग्जिस्टिंग फॉरेस्ट जो है या मैं कहूँगा वेजिटेशन है उसको पहले हटा दिया जाए साहब, ठीक है, उसको डिस्ट्रॉय कर दिया, उसका लकड़ा वकड़ा कहीं बेच दो, जला दो, जो भी करना है वो कर दो साहब। उसके बाद इन द सेकंड स्टेज, जब दूसरा स्टेज यहाँ से आया तो दूसरे स्टेज के अंदर what the British do, they started introduced new species of vegetation, new species of vegetation, और उसका जो प्लांटेशन है उसको कैसे अप्लाई किया जाता था, उसका जो एप्लीकेशन है उसको कैसे अप्लाई किया जाता था, उसको स्ट्रेट लाइन के अंदर अप्लाई किया जाता था। गेटिंग माय पॉइंट, है ना? आप समझने की कोशिश करिए। They were applied in the straight line. Straight line का मतलब क्या होगा साहब, यहाँ पे एक झाड़ है, दूसरा झाड़ यहाँ पे है, तीसरा झाड़ यहाँ पे है, चौथा झाड़ यहाँ पे है, पांचवा झाड़ यहाँ पे है, छठा झाड़ यहाँ पे है। गेटिंग माय पॉइंट, है ना? तो क्या होगा कि एक रो बनेगी, समझ में आया कि नहीं है आपको, ठीक है। This will be applied in a call of row साहब, और उसको है ना एक पूरी सिस्टमेटिक लुक दी जाती थी, और हम लोग कहेंगे कि एक बहुत ही एस्थेटिक सेंस के अंदर भी इन्होंने फॉरेस्ट को डिफाइन करने की कोशिश की है, समझे आप लोग, ठीक है। एस्थेटिक का मतलब है देखने में भी अच्छा लगता है, ठीक है। और वैसी वेराइटीज़ को इन्होंने इंट्रोड्यूस कराया जो इंडिया के लिए मैं कहूँगा कि न्यू थी। भारत के अंदर ऐसी वेराइटीज़ आपको फॉरेस्ट के अंदर नहीं मिलेगी, पर अंग्रेज़ों ने कहीं और से क्रॉप्स लेके आए, कहीं और से सीड्स लेके आए, जहां उनको ज़रूरत थी, उनको लग रहा है कि क्या इनफैक्ट इम्पोर्टेंट पर्सपेक्टिव है, उन सब के अंदर उन्होंने इंक्लूड किया है साहब, ठीक है, है ना। तो we find कि ये जो साइंटिफिक फॉरेस्ट्री का जो पूरा का पूरा कंसेप्ट है, ये साइंटिफिक फॉरेस्ट्री को इंट्रोड्यूस कराने का इंटेंशन यही था कि द ब्रिटिशर्स वांटेड कि जो वहाँ पे जो फॉरेस्ट है वो फॉरेस्ट उनके काबू में रहना चाहिए साहब, ठीक है, है ना। तो ये लोग क्या करते थे कि कैसे साइंटिफिक फॉरेस्ट्री को इंट्रोड्यूस करते थे, तो पहले जितने भी फॉरेस्ट ऑफिशियल्स थे उनको कहा गया कि आपको अब सर्वे करना है पूरे जंगल का। से फॉर एग्जाम्पल ये पूरा का पूरा फॉरेस्ट है, उसका सर्वे करेंगे, उसके बाद ये लोग एस्टिमेट करेंगे कि यहाँ कौन से प्रकार का झाड़ है, ये जो रीजन है यहाँ कौन से प्रकार का झाड़ है, ये जो रीजन है वहाँ कौन से प्रकार का झाड़ है। फिर ये लोग एस्टिमेट करेंगे कि यहाँ क्या चल रहा है, गेटिंग माय पॉइंट, है ना। तो वी फाइंड कि जो भी अलग-अलग प्रकार के ट्रीज थे उसके लिए इन्होंने वर्किंग प्लान्स बनाए, फॉरेस्ट मैनेजमेंट के लिए अलग-अलग चीज़ें बनाई साहब, ठीक है। तो ये सब चीज़ें दर्शाती है कि हाउ इनफैक्ट जो फॉरेस्ट ऑफिशियल है उसका उपयोग किया गया by this whole whole research scientific करने के अंतर्गत, ठीक है। उसके बाद ये लोग प्लांटेशन के अंदर क्या करते थे, एकदम साइंटिफिक फॉरेस्ट्री के अंदर इन्होंने प्लानिंग किया। इन्होंने देखा कि ये जो फॉरेस्ट का एरिया है यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा ट्रीज की क्वांटिटी हो गई है, यहाँ पे क्वांटिटी हमारे पास एक्सेस हो गई है, तो इनको पता था कि यहाँ से हम लोग काटेंगे साहब, ठीक है, है ना। तो they will try to cut the area of a particular region of a forest साहब, ठीक है। और फिर वहाँ पे इनफैक्ट जो एरिया को काटा है उसको रिप्लांट भी करना है, समझ में आया कि नहीं है आपको, ठीक है। So we find they will be trying to replant the same area जहाँ पे इन्होंने झाड़ को काटा है। क्यों? क्योंकि एक बार आपने काट दिया तो वहां पे फिर दूसरे झाड़ भी उगने चाहिए ना साहब, ठीक है, वरना तो उसको पूरी की पूरी तरह से ब्लैंक रख देंगे तो अच्छा नहीं होगा, गेटिंग my point, है ना। तो अंग्रेजों ने जो प्लांटेशन की मेथडोलॉजी है उसके अंतर्गत उन्होंने कुछ कुछ झाड़ों को काटा, कहीं कहीं पे नए प्लांट्स को इंट्रोड्यूस कराया, कहीं कहीं पे उन्होंने रीप्लांटेशन किया वही वैरायटी की, वही स्पीसीज की, और कोई नए प्लांट को इंट्रोड्यूस नहीं भी कराया। ये दोनों पॉइंट आपको वहां पे मिलते रहेंगे साहब, ठीक है। So the British introduce the new methodology of the agriculture, I would say forestry, और ये प्लांटेशन के अंतर्गत था। ये प्लांटेशन को बढ़ावा देने के लिए इन्होंने सबसे पहले जो कानून पास किया था इसका नाम था फॉरेस्ट एक्ट ऑफ 1865। ये फॉरेस्ट एक्ट को दो बार इन्होंने रिवाइव किया है या उसको पूरी तरह से अमेंड किया है। फॉरेस्ट एक्ट ओरिजिनली याद रखेगा कि सबसे पहला जो कानून था वो था 1865 का था, दूसरा आया 1878 का और तीसरा आया 1927 का साहब, ठीक है। तो ये तीनों के तीनों आज की तारीख में भी हम लोग Indian forest act of 1927 follow करते हैं। Even in the present day हम लोग के यहाँ पे भारतीय, मैं शासन पद्धति की बात कर रहा हूँ, I am talking about the Indian administration, we still follow the I I I would say the policies which once upon a time जो फॉरेस्ट एक्ट के द्वारा आपकी चल रही थी साहब, ठीक है ना। तो ये दो तीन पॉइंट्स uh, हमको समझ में आता है कि क्या उसका सिग्निफिकेंस था कमर्शियल फॉरेस्ट्री का। अब आप समझने की कोशिश करिए कि अंग्रेज़ों ने जो भारत के अंदर इनफैक्ट जो फॉरेस्ट एक्ट लाया था, ये फॉरेस्ट एक्ट लाने की कारण क्या था, why they wanted to basically introduce the forest act and how the management of the forest took place साहब, ठीक है। तो नए नए टॉपिक के ऊपर चले जाते हैं, मैनेजमेंट ऑफ फॉरेस्ट साहब, ठीक है, है ना, कि कैसे जंगलों को मैनेज किया जाता है by the British by the introduction of the forest act. अब देखिए ये पूरी Colonialism की हिस्ट्री है। मैं आपको लग रहा होगा कि सर हम लोग हिस्ट्री से पढ़ते पढ़ते कहाँ पे चले गए हैं, पर देखिए एनसीईआरटी में दिया है, क्वेश्चन आ सकता है। मैंने आपको प्रीलिम्स के भी दो तीन क्वेश्चन अभी बताए, आपको ईयर पूछ सकता है कि सबसे पहले इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज की स्थापना कब हुई थी, या मिस्टर ब्रैंडिस का नाम पूछ सकता है, डाइट्रिच ब्रैंडिस कौन हुआ करते थे, ठीक है। So there can be multiple questions that can be framed from this topic. ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन नहीं आएगा। क्वेश्चन बेटा यहाँ से ही बनता रहता है। आपके साथ प्रॉब्लम ये होता है कि आप एनसीईआरटी को जस्ट ऐसे गो थ्रू के रूप में देखते हो। आपको कभी-कभी लगता है कि एनसीईआरटी है यार, ये तो खाली जस्ट एक बार गो थ्रू कर देंगे, निकल जाएंगे, इसमें से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनेंगे। नहीं बनेंगे दोस्त, क्वेश्चंस यहाँ से ही बनते रहते हैं, पर आपको आइडिया होना चाहिए कि कैसे उसको अप्रोच करना है। अब आप देखें की कोशिश करिए, 1878 के अंदर इंडिया के जो फॉरेस्ट है उसको तीन कैटेगरी के अंदर इन्होंने डिवाइड किया साहब, ठीक है। पहले जो थे उसे हम लोग कहते हैं रिजर्व्ड फॉरेस्ट, दूसरे थे प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट और तीसरे कौन से थे, विलेज फॉरेस्ट, ठीक है। तो ये आपकी डेफिनेशन हो जाती है। This definition can also be asked in the prelims examination और आपको पूछ सकता है कि इंडियन फॉरेस्ट एक्ट के अंतर्गत रिजर्व्ड फॉरेस्ट का सिग्निफिकेंस क्या था साहब, ठीक है, और रिजर्व फॉरेस्ट के अंतर्गत अंग्रेजों ने किस प्रकार की पॉलिसीज बनाई थी, ठीक है। तो they can ask you question, है ना, क्वेश्चंस तो दोस्त यहाँ से ही बनते रहेंगे। तो आप जब जब कोई भी क्वेश्चंस को डील कर रहे हो, आप जब जब कोई भी टॉपिक को डील कर रहे हो, तो हमेशा आप उसका जो एनसीईआरटी फॉर्मेशन है और एनसीईआरटी का जो एक आइडिया है उसके साथ आप देखने की कोशिश करिए साहब। अब देखने की कोशिश करिए, the best forest were called as the reserved forest. सबसे बेस्ट फॉरेस्ट है उसको क्या कहा गया है, रिजर्व्ड फॉरेस्ट। एक ऐसे प्रकार के जंगल बेसिकली जहां पे विलेजर्स को एंटर करने की भी परमिशन नहीं थी, सादी भाषा में हम लोग कहेंगे साहब, ठीक है। सो we find कि इन्होंने बताया कि यहाँ से कुछ भी चीज़ें नहीं ले सकते, even for their own use, ये खुद के लिए भी इनफैक्ट है ना कुछ नहीं ले सकते। यहाँ पे अंग्रेजों का ये जो रिजर्व फॉरेस्ट के अंदर काम यही था कि उसको कंजर्व किया जाए। रिजर्व नाम ही रखा गया है रिजर्व्ड फॉरेस्ट, रिजर्व का मतलब है उसको आरक्षित किया गया है, वहां से कुछ नहीं लेना है, ठीक है। ये करने का इंटेंशन उनका यही है कि उसका कंजर्वेशन हो पाए, ठीक है। So this is one of the reasons कि जब विलेजर्स ने प्रोटेस्ट किया, विलेजर्स ने कहा कि भाई हम लोग जंगल में रह रहे हैं, ग्रामीण विस्तार में है, जंगल के आजू बाजू में, हमको क्या मिलेगा। तो अंग्रेजों ने क्या किया था, एक्चुअली कोई भी फॉरेस्ट होता है ना, से फॉर एग्जाम्पल मैं आपको ये आज की तारीख में नेशनल पार्क के अंदर आपको इसी प्रकार की डेफिनेशन मिलेगी साहब, ठीक है ना। तो let me give an example, ये पूरा का पूरा एक फॉरेस्ट है साहब, ठीक है, this is the forest, getting a point, है ना। तो ये जो फॉरेस्ट है उसके अंदर एक बीच वाला जो एरिया होगा, से फॉर एग्जांपल दिस एरिया, इसको इन्होंने रिजर्व्ड फॉरेस्ट का टाइटल दे दिया, गेटिंग अ पॉइंट, कहा कि ये reserved forest, and because it's a reserved forest, uh, no one can enter without the permission, neither you can take any of the resources out of that, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि मुझे जंगल से कुछ लेना है, I want to get some resources out of the forest, तो अंग्रेजों ने कहा कि ये जो प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट है, द सेकंड लाइन, the second line, ये जो प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट है उसको टारगेट किया जाए, समझे आप लोग, ठीक है। और वो प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट के अंदर अगर आपको फ्यूल चाहिए, आपको लकड़ा चाहिए, आपको वुड चाहिए, किसके लिए साहब, घर बनाने के लिए साहब, ठीक है। और भी फॉरेस्ट के रिसोर्सेज चाहिए आपको, you need some forest resources, जड़ी बूटियाँ है और भी कुछ कुछ इनफैक्ट है ना आपकी नेचुरली ग्रोन हर्ब्स जो है, हर्ब समझ में आता है ना आपको, ठीक है। तो जितने भी हर्ब्स है, जितनी भी जड़ी बूटियाँ है, अगर वो नेचुरली वहाँ पे ग्रो हो रही है और आपको चाहिए तो आप वहाँ से ले सकते हो, बट ये प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट से आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें दर्शाती है, ऑल दिस थिंग शोज कि how the Britishers, how the Britishers try to play with the people, लोगों के साथ कैसे खेला गया। और पूर्ण रूप से जब हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि ब्रिटिशर्स ने इनफैक्ट जंगलों का कानून पास करते हुए ये जो अलग-अलग प्रकार की फॉरेस्ट की डेफिनेशन बनाई थी, इसका इंटेंशन यही था कि वो पूरी तरह से फॉरेस्टेड रिसोर्सेज को अपने काबू में ले, वो पूरी तरह से फॉरेस्ट की जो पूरी की पूरी प्रक्रिया थी उसको अपने फेवर में ले ले। गेटिंग माय पॉइंट, है ना। तो नाइनटीन, अ, अ, एटीन सेवेंटी एट के अंदर जो फॉरेस्ट एक्ट लेके आए, ये फॉरेस्ट एक्ट के अंदर विलेज फॉरेस्ट के अंदर अलाउ किया गया, बाकी सब जगह पे अलाउ नहीं किया गया साहब। आप समझने की कोशिश करिए। अब सवाल ये आता है कि अंग्रेज आए, when the British came, Britishers came with the topic of rule of law. ये रूल ऑफ लॉ के अंदर इन्होंने फॉरेस्ट एक्ट पास कराया। ये फॉरेस्ट एक्ट के साथ साथ फॉरेस्ट के ऑफिशियल्स को अपॉइंट किया गया। मैंने आपको मिस्टर ब्रांडिस का नाम बताया और इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज की बात की। अब सवाल ये आता है कि अंग्रेजों ने जो फॉरेस्ट एक्ट पास किया है, ये फॉरेस्ट एक्ट ने कॉमन मैन को कैसे इम्पैक्ट किया, जंगल में रहने वाले जो लोग थे उनको कैसे इम्पैक्ट किया, ठीक है। तो आपका जो चैप्टर है उसके टाइटल की शुरुआत अब होती है, समझ में आया कि नहीं आया? आपका जो चैप्टर का टाइटल है, the name of the chapter is forest society and colonialism, समझे कि नहीं समझे, है ना। तो name of the chapter is forest society and colonialism. अभी तक हमने Colonialism कैसे इनफैक्ट फॉरेस्ट के अंदर इंट्रोड्यूस्ड होता है उसके बारे में पढ़ा है। वी हैव कंप्लीटेड कि how the forest life was affected with the entry of colonialism साहब। अब सवाल ये आता है कि जंगल के अंदर जो मंगल रहता था, फॉरेस्ट के अंदर रहने वाले जो कॉमन मैन हैं, जो बेसिकली ट्राइबल कम्युनिटी है, जो वहाँ पे मैं कहूँगा कि जो विलेजर्स है, ये सब लोगों को कैसे इम्पैक्ट करता है आपके ब्रिटिश जो कानून थे, ब्रिटिश जो शासन पद्धति थी, ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन था साहब, ठीक है। तो उसको समझने की कोशिश करते हैं। Let us go to that topic and let us try to understand कि how the forest society and the forest whole infrastructure basically affected the colonial policies and, uh, eventually जो कॉमन मैन थे उसकी लाइफ में क्या चेंज होते हैं साहब, ठीक है, है ना। तो let us try to see, हमको देखने की कोशिश करते हैं कि how the life of the people were affected. अब देखो एनसीईआरटी में बहुत इंटरेस्टिंग, uh, टॉपिक दिया गया है, आप समझने की कोशिश करिएगा। ये टॉपिक दिया गया है, महुआ का एक फोटोग्राफ मिलेगा साहब, ठीक है, है ना। महुआ अगर आपको पता होगा तो जनरली इसके लिए यूज होता है साहब, ठीक है। महुआ जो है सेंट्रल इंडिया के अंदर आपको बहुत मिलेगा, ऐसे तो बहुत सारे रीजन्स में मिलता है। तो आपको पूछा जा सकता है कि महुआ का जो यूज है कहाँ पे किया जाता है, ठीक है, है ना, where the mahua is use साहब, ठीक है। तो महुआ जो है उसके बारे में एनसीईआरटी क्या लिखता है, Villagers wake up before dawn and go to the forest to collect the mahua flowers which are forest, uh, which are fallen on the forest floor. आप समझने की कोशिश करिएगा, ऐसे ऐसे ट्रीज के जो फ्लावर्स है जो जमीन के ऊपर गिर गए उसको ले रहे हैं साहब, ठीक है। Mahua trees are precious, mahua flowers can be eaten और use to make alcohol, the seeds can be use to make the oil as well. तो महुआ का यूज क्या होगा, फूड के लिए होगा, डायरेक्टली खा सकते हो साहब। दूसरा होगा अल्कोहल, मैंने आपको बताया बाटली के लिए होता है साहब। और तीसरा ऑयल के लिए, समझे कि नहीं समझे, तो इसके ऊपर से प्रीलिम्स का क्वेश्चन बन जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? आपको लगेगा कि सर महुआ के बारे में पूछा है UPSC ने, ये महुआ इतना क्यों प्रोमिनेंट हो गया? महुआ प्रोमिनेंट नहीं हुआ है दोस्त, आपने एनसीईआरटी को इग्नोर किया था, एनसीईआरटी को रीडिंग बिटवीन द लाइंस नहीं कर पाए थे, इसके लिए आप फंस गए, समझे कि नहीं समझे? तो इसके लिए मैं आपको फिर से भी कहूंगा, मैं आपको फिर से लॉजिकली भी यही समझाने की कोशिश करूंगा कि जब जब आप एनसीईआरटी को पढ़ रहे हो, प्रीलिम्स और मेंस के पर्सपेक्टिव से पढ़ना है, आपको देखना है कि क्वेश्चन कहाँ से निकल रहा है, आपको पता होना चाहिए कि ये टॉपिक को मुझे प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव में देखना है, इसको ओवरऑल मेन सेंट्रिक देखना है, ठीक है। दोनों की तैयारी साथ में करनी है, ऐसा नहीं कि प्रीलिम्स की अलग करेंगे और मेंस की अलग करेंगे दोस्तों, है ना। तो आप लोगों के साथ एक मैंने देखा है जनरली जो वीकनेसेस है आपकी तैयारी की, या आपकी तैयारी के अंदर जो ओवरऑल हम लोग कह सकते हैं कि जो पूर्ण तरह से प्रॉब्लम आ रहे हैं साहब, ठीक है, है ना। तो we find एक एक वीकनेस मैंने देखी है कि लोग प्रीलिम्स और मेंस को अलग-अलग तरह से देखते हैं। मैं वैसे नहीं देखता हूँ, मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा प्रीलिम्स मेंस को दोनों को इंटीग्रेटेड देखिए, तो ही आपको मजा आएगी, तो ही आपको तैयारी करने में फ़ायदा मिलेगा। अब आप देखने की कोशिश करिए साहब, ठीक है। अब कैसे लोगों के जीवन को इम्पैक्ट किया गया है, how the lives of the common people who are living in the forest got impacted साहब। अब आप समझने की कोशिश करिए, पहले के टाइम के अंदर जो ट्राइबल कम्युनिटी थी, ये ट्राइबल कम्युनिटी का वे ऑफ लाइफ कैसा हुआ करता था, you try to understand. Tribal community का जो वे ऑफ लाइफ था वो एकदम बहुत ही सिंपल था। सिंपल क्यों था मैं आपको बताऊंगा। वो जंगल के अंदर रहते थे, जंगल का मैं कहूँगा प्रोटेक्शन भी करते थे। They used to stay in the forest, they used to protect the forest and simultaneously they used to get the resources from the forest. अपना घर बार चला देते थे, अपना जीवन चला देते थे। गेटिंग माय पॉइंट, है ना? तो वी फाइंड कि ये जो सिचुएशन है, ये सिचुएशन के अंतर्गत उनको फॉरेस्ट ने कभी नुकसान नहीं पहुंचाया, ना ही उन्होंने फॉरेस्ट को नुकसान पहुंचाया। जो विलेजर्स थे, विलेजर्स फॉरेस्ट को अपनी भगवान समान मानते थे। ट्राइबल लोग तो इनफैक्ट अगर आप देखोगे तो एक शब्द आता है जिसे हम लोग कहते हैं सेक्रेड ग्रूव्स। पता है आप में से कितने लोग ने पढ़ा है साहब? सेक्रेड ग्रूव्स मतलब कुछ ऐसे ऐसे वेजिटेशन के विस्तार जहां पे ट्राइबल कम्युनिटी मानती है कि हमारे देवता यहाँ पे रहते हैं और इसको प्रोटेक्ट करना चाहिए, it should be protected by our people साहब। ये सच्चाई है इंडिया की, जो ट्रेडिशनल इंडिया नहीं पूरे वर्ल्ड के अंदर आपको ये मिलेगा साहब। बट जब ब्रिटिशर्स आए तो ब्रिटिशर्स ने फॉरेस्ट का यूज जो है वो सेक्रेड ग्रूव्स के रूप में नहीं किया। उनको तो वहां से पैसा कमाना था, वहां से लकड़ा चाहिए था, वहां से रिसोर्सेज चाहिए थे साहब, ठीक है। तो विलेजर्स का जो मानना था उसको फॉरेस्ट को लेके बहुत ही अलग आइडिया था। विलेजर्स ऐसा चाहते थे कि फॉरेस्ट का हम लोग कंजर्वेशन करेंगे और वहां से हमको फ्यूल, फॉडर, लीव्स जो भी मिल रहा है, पत्ते मिल रहे हैं, खाने पीने की चीजें मिल रही है, हमारे पशुधन को कुछ मिल रहा है साहब, ठीक है, हमारी नीड्स को सेटिस्फाई किया जा रहा है साहब। तो हमको फॉरेस्ट के साथ एक, एक है ना कमोडिटी के रूप में नहीं देखते हैं, वो कहते हैं कि फॉरेस्ट हमारा घर चलाने के लिए हमको हेल्प करता है, ठीक है। The forest helps us to run the houses, our houses and forest हमको खुश रखता है साहब, ठीक है। बट उसके सामने अगेंस्ट दैट अगर आप फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को देखोगे, जो इंग्लिश ऑफिशियल्स हुआ करते थे, ये इंग्लिश ऑफिशियल्स का क्या कहना था? इंग्लिश ऑफिशियल्स ये कहते थे कि जो ट्रीज जो है उसको ये लोग काटेंगे जहां इनको जरूरत पड़ेगी रेलवेज के अंदर और शिप बिल्डिंग के प्रोसेस के अंदर साहब, ठीक है। So this is one of the reasons the British administration ने ऐसे ऐसे झाड़ों को ग्रो कराया जो हार्ड वुड के होंगे, बहुत ही वो है ना कठिन होंगे, जो बहुत टॉल होंगे और बहुत ही स्ट्रेट होंगे साहब, ठीक है। This is one of the reasons we find teak and sal, ये दोनों प्रकार के जो ट्रीज है they can be used in the commercialisation, जो उस टाइम पे ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन का सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट था। और साथों साथ हम लोग कह सकते हैं कि ये टीक एंड साल का यूज जो है आपकी रेलवेज के अंदर और अदर इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर भी करने की शुरुआत की जाती है। गेटिंग माय पॉइंट, है ना? तो आप समझने की कोशिश करिए, यू ट्राई टू अंडरस्टैंड कि how the lives of the people were affected, कैसे लोगों को अफेक्ट किया गया है बाय द ब्रिटिश पर्सपेक्टिव, कैसे लोगों को पूरी तरह से इनफैक्ट है ना ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा वो, वो है एनिहिलेट भी किया जाता है साहब, ठीक है ना। टीक साल को प्रमोट किया गया, बाकी सबको तोड़ दिया गया। क्यों, क्यों तोड़ा गया साहब? क्योंकि टीक साल ऐसे है जो इनको मदद, मतलब जो है ना काट काटा गया उसको, क्योंकि वो उनके एडमिनिस्ट्रेशन में काम में आ सकते हैं साहब, ठीक है। सो we find कि जो लोग हैं वो लोगों को परेशान किया गया, लोगों को जो भी आ, उनकी जो डेली नीड्स थी जो जंगल से फुलफिल हो सकती थी उसके लिए उनको पनिश किया गया, उनको बोला गया कि आपको नहीं लेना है, अगर आप लेने की कोशिश करोगे तो आपको परेशान कर दिया जाएगा। गेटिंग my point, है ना? तो क्या होता है साहब, ठीक है। So in the forest area people use the forest products like roots, leaves, fruits, tubers and let's many other things साहब, ठीक है, है ना। उसमें भी खासियत ये थी कि कुछ कुछ चीज़ों से उनको न्यूट्रिशन मिलता था। मानसून के अंदर जो पहले का जो टाइम था वहाँ से उनको खाना पीना ठीक ठाक मिल जाता था, ठीक है। यही फॉरेस्ट के अंदर हर्ब्स मिलते थे जो मेडिसिन का यूज़ होता था साहब, ठीक है। लकड़ा मिलता था जो खेती के लिए काम में आता था, खास करके योक और प्लव बनाने के लिए, हल बनाने के लिए साहब, ठीक है। बाम्बू निकलता था फॉरेस्ट से जहां से ये लोग फेंसेस बनाते थे, बाम्बू की पूरी की पूरी फेंसिंग और टेरिटरी बनाया करते थे साहब, ठीक है। बास्केट्स बनाते थे, अम्ब्रेला बनाते थे। ये सब चीज़ों के द्वारा ऑल this things क्या दर्शा रही है, ऑल this thing signifies कि how the lives of the people were affected with the entry of the British, uh, I, I, I would say over a period of time, ठीक है। तो ये जो हर्ब्स है जो मेडिसिनल पर्पस से इन्होंने बनाए हैं साहब, ठीक है। और भी अलग अलग पॉइंट आपको मिलेंगे कि जो इन्होंने यूज़ किया था साहब, ठीक है। फिर एक आपको गॉड होती है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, लौकी साहब, ठीक है। ये लौकी को ये लोग स्कूप कर देते थे। से for example this is a लौकी, मैं आपको ड्रॉ मतलब पेंट करके बताता हूँ, जस्ट अ सेकंड साहब, ठीक है ना। लौकी आप आपने लौकी देखी होगी ना साहब, you might have seen लौकी, लौकी कैसी दिखती है, let me let me see, ठीक है, let me आपको खाली यूं करके, ये लौकी है साहब, ठीक है ना। तो ये लोग क्या करते थे, लौकी को लौकी को अंदर से स्कूप कर देते थे। They use to remove all the inside portions of the gourd, और फिर उसके अंदर की पानी भर दिया करते, they use to fill the water inside साहब, ठीक है। तो आप समझने की कोशिश करिए, अलग अलग चीज़ें इन्होंने यूज़ की है। ट्राइबल कम्युनिटी जो नेचुरल रिसोर्सेज इनको मिल रहे थे वो सब जंगल से मिलते रहते थे साहब। उनको जो भी चीज़ें चाहिए होगी वो सब की सब ये लोग जंगल से लेते थे साहब, ठीक है। वो चाहे उनके कपड़े बनाने के लिए कुछ चीज़ें हो, वो चाहे खाने पीने की चीज़ें हो, पानी पीने के लिए वाटर बॉटल का यूज़ करना हो साहब, डिस्पोजेबल प्लेट्स एंड कप्स का यूज़ करना हो। You might be aware about the disposable plates, हम लोग है ना पत्ते के ऊपर खाते हैं। एक्चुअली हम छोटे हुआ करते थे, मैं आपको मेरा एक्सपीरियंस बताता हूँ। हम जब छोटे हुआ करते थे तो ये थर्मोकॉल की प्लेट्स नहीं आया करती थी साहब, ठीक है। आजकल हम लोग ये थर्मोकॉल की और एल्यूमिनियम फॉइल वाली जो प्लेट्स के ऊपर खाते हैं, हमारा बचपन एक्चुअली ये पत्ते की प्लेट्स के ऊपर गया है, ठीक है। ये पत्ते की पतराड़ा कहते हैं हम लोग लोकल लैंग्वेज के अंदर, यहाँ गुजरात के अंदर, पर ये पत्ते की प्लेट्स के अंदर ही निकला है साहब, ठीक है। और, और मज़ा आती थी उसके ऊपर खाने के लिए साहब, ठीक है, क्यों रोटी पूरी पूरी हो गई, सब्जी हो गई साहब, है ना। कहीं कोई छोटा मोटा ओकेशन हो गया गांव के अंदर तो वहाँ ये डिस्पोजेबल प्लेट्स के ऊपर खाने का कुछ अलग ही अनुभव था, था साहब, ठीक है। फॉरेस्ट के लोग पहले से ये चीज़ का यूज़ करते थे साहब, ठीक है। We find कि उस दौरान इन्होंने अलग अलग प्रकार की आ, क्या कहते हैं कि जो लीव्स थे और अलग अलग प्रकार की हम लोग कह सकते हैं कि जो क्रीपर्स थे, ये क्रीपर्स का यूज़ किया है रस्सी बनाने के लिए साहब, ठीक है। थॉर्नी जो भी कांटे वाली चीज़ थी उसके अंदर से ये लोग बेसिकली सब्जियों का यूज़ करते थे उसको बनाने के लिए, क्योंकि वो कांटे वाला कोई भी चीज़ होगा उससे सब्जी कट जाती थी। तो you can imagine कि everything was used from the forest, मतलब खाने की चीज़ें, पहनने की चीज़ें साहब, in fact day to day use के अंदर जो आने वाली चीज़ें हैं वो भी फॉरेस्ट के अंदर से मिल रही है। आपको ऑयल मिल रहा है कुकिंग के लिए, ठीक है, घर जलाने के लिए आपको जो ऑयल चाहिए, मतलब दिए जलाने के लिए, घर जलाना कहा साहब, ठीक है, दिए जलाने के लिए आपको जो ऑयल मिल रहा है वो भी आपको यहाँ से मिलेगा। Everything was got from the I would say the forestry साहब, ठीक है, हर एक चीज़ फॉरेस्ट्री से मिल रही है और हर एक चीज़ जब फॉरेस्ट्री से मिल रही है तो ज़रूर से हमको मिलेगा कि फॉरेस्ट्री के अंदर जो रहने वाले लोग थे उनको काफ़ी फ़ायदा मिलता था और वो लोग अपना जीवन बहुत अच्छी तरह से चला पाते थे, ठीक है। अब प्रॉब्लम क्या था, what was the problem, problem के ऊपर आ जाता है। Let me go to the problematic side. Problem क्या था मेरे दोस्तों, आप समझने की कोशिश करिए। जैसे ही जंगल का कानून पास ऑन हुआ, the moment forest act was passed, the hardship for the villagers started. क्यों होता है साहब, ठीक है, क्योंकि ये गांव के अंदर रहने वाले लोग थे, इन लोग को हर छोटी छोटी चीज़ों के लिए जंगल के अंदर जाना पड़ता था। इन लोग की जो भी बेसिक नेसेसिटीज थी उन सब का फुलफिलमेंट फॉरेस्ट के द्वारा ही होता था, ठीक है, गेटिंग my point है ना। तो होता क्या है कि जैसे ही कानून पास होता है, उनकी जितनी भी प्रैक्टिसेस है, चाहे कि वो वुड कटिंग हो गया हो, वो चाहे अपने गाय भैंसों को चराना हो, जहां जंगल से फ्रूट्स एंड रूट्स को लेना हो, जंगल के अंदर हंटिंग और फिशिंग करना हो, क्योंकि ट्राइबल कम्युनिटी थी तो जंगल के अंदर जो छोटा मोटा जानवर मिलता था, जंगल के अंदर से नदी चलती थी, मछली मिलती थी, इन सब के ऊपर प्रोहिबिशन लगा दिया जाता है। You can imagine a person who was dependent on forest, solely dependent on forest ना, ट्राइबल कम्युनिटी के लोग जो बेसिकली जंगल के अंदर इनफैक्ट डेली अपना गुजरान चलाते थे, रातों रात उनको अपने घर से हटा दिया गया। उनका घर ही जंगल के अंदर था। They used to stay in the forest, they used to live in the forest, उनको पूरी तरह से हटा दिया गया। You can imagine कि क्या सिचुएशन थी साहब। अब ट्राइबल कम्युनिटी है, उनको हमारे जैसी लाइफस्टाइल तो थी नहीं कि कहीं बाजार में जाके लेके आए, और उनके पास तो पैसे भी नहीं थे कि बाजार में जाके खरीद के आएंगे। ट्राइबल लोग हैं साहब, आप समझने की कोशिश करिए। They neither had the resources nor had the money to go and purchase from the market, and they were not used to with the commercial markets, because इनका लाइफस्टाइल क्या था कि सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग था साहब, ठीक है, बहुत ही मेहनत करके अपना जीवन जीते थे ये लोग, है ना। तो ये सब चीज़ों के द्वारा हमको क्या दिख रहा है, what we are finding साहब, हमको एक चीज़ क्लियर कट मिल रही है कि उनको फॉरेस्ट के अंदर से जब हटाया गया, उनकी पूरी तरह से जो वे ऑफ लाइफ हम लोग जिसे कह सकते हैं उसको डिस्ट्रॉय कर दिया गया। And this is one of the reasons हमको एक चीज़ बहुत मिल रही है कि वहाँ के जो ट्राइबल लोग थे उनको जब जंगल की ज़रूरत पड़ी, उनको जब जंगल के रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ी, तो वहाँ से चोरी करने की शुरुआत करते हैं। एंड you can imagine कि इनफैक्ट इनको चोरी करने के लिए मजबूर किया जाता है। They were forced by the British administration to I would say do the stealing from the forest resources. जंगल के रिसोर्सेज को स्टील करना, उनकी चोरी करना, ये बहुत ही फोर्सफुली किया गया था उनके लिए। उनको बोला गया कि आपको ये करना ही पड़ेगा साहब, ठीक है, तुम्हारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है। गेटिंग माय पॉइंट, है ना। ये सब चीज़ें दर्शाती है कि how bad and how ruthless the British administration, the British law system was, जिन्होंने पूर्ण रूप से हम लोग कह सकते हैं कि फॉरेस्ट के अंदर रहने वाले लोगों को परेशान किया। इनफैक्ट जो लोग फ्यूल वुड, जो लकड़ा लेके आते थे अपना घर के अंदर चूल्हा जलाने के लिए, उनको भी परेशान किया गया, खास करके वुमेन। तो अब देखिए ट्राइबल की हालत क्या होगी साहब, what will happen to the tribal community. उनको खाने के लिए वांदे हो गए, घर के अंदर दिया जलाने के लिए वांदे हो गए। उनकी कंडीशन ऐसी हो गई कि अगर उनको किसी ने पकड़ा तो फॉरेस्ट वाला उनसे पैसा माँगता था, जो बीट गार्ड था ना, you might be aware about the word called as beat guard साहब। तो क्या होता है साहब कि उनका एक्सप्लोइटेशन होने की शुरुआत होगी साहब, ठीक है। So this is one of the reasons कि जो भी पुलिस ऑफिशियल्स थे और फॉरेस्ट के जो गार्ड्स थे, ये लोग बेसिकली इन लोग को परेशान करते थे। और जंगल में जाके आदिवासी जब वापस आता था, उसको पकड़ के बोला जाता था कि भाई तू क्या लेके आया, चल मेरे को दे, मेरे को हफ्ता दे, मेरे को भाड़ा चाहिए, मेरे को पैसा चाहिए, तू क्या खाना लेके आ रहा है, मेरे को उसमें से भाग चाहिए। तो ये सब चीज़ें दर्शाती है कि how how bad the British administration was and how ruthless it it used to be. और जो भी करप्शन था इसके कारण बहुत बड़ी मात्रा में बढ़ जाएगा साहब, ठीक है ना। तो करप्शन का बढ़ना, ये सब की सब चीज़ें हमको ब्रिटिश पर्सपेक्टिव के अंदर से मिलती है। And this is how we consider कि जितने भी फॉरेस्ट के जो कानून पास किए गए हैं, ये फॉरेस्ट के कानून पास करने के कारण हमको देखने को मिलता है कि ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन पर्सपेक्टिव के द्वारा और जो पूरी की पूरी जो सिस्टम थी, पॉलिटिकल सिस्टम हम लोग जिसे पहचानते हैं, उन सब के द्वारा भी इंडिया के अंदर जो फॉरेस्ट रिसोर्सेज से लेके अलग अलग चीज़ों को टारगेट किया जाता है साहब, ठीक है। So this was the fundamental point, ये मुझे कहना था आपको इसके लेक्चर्स के द्वारा साहब, ठीक है। अब आप समझने की कोशिश करिए, एग्जाम्पल UPSC के अंदर तेंदू लीव्स के बारे में बोला गया है। किसके लाइफ में? तेंदू लीव्स के बारे में। तेंदू का पत्ता अगर आपको पता है किसके लिए यूज होता है साहब, ठीक है। अगर आपने पता होगा बीड़ी नाम सुना है साहब, बीड़ी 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 कहते हैं साहब, ठीक है। ये कुछ कुछ फॉरेन के कंट्रीज के अंदर इसको हर्बल सिगरेट का दर्जा दिया गया है, ठीक है। मतलब कॉमन मैन कहता है ये तो हर्बल सिगरेट है साहब, ठीक है। टोबैको की लीव्स है सादी भाषा में। आप अब आप समझने की कोशिश करिए, इंडिया के सेंट्रल इंडिया में, मैं आपको छत्तीसगढ़ की बात कर रहा हूँ, झारखंड, छत्तीसगढ़ में ज़्यादा आपको मिलेंगे सेंट्रल इंडिया के अंदर साहब, ठीक है। यहाँ तेंदू के जो पत्ते हैं वो जंगल से ये ट्राइबल कम्युनिटी लेके आया करती थी एक टाइम के ऊपर साहब। और जैसे ही in fact British administration power के ऊपर आया तो ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन ने इन्होंने तेंदू के लीव्स के ऊपर प्रोहिबिशन लगा दिया।
और फिर जब कोई भी ट्राइबल वहाँ से तेंदू के पत्ते लेके आके बाजार में बेचने की कोशिश भी कर रहा था तो ये लोग आके पकड़ के फिर उनकी पिटाई कर देते थे, उनसे पैसे ले लेते थे। तो सारी भाषा में क्या था कि ये जो कानून पास किए गए थे उसके द्वारा करप्शन बढ़ जाता है। गेटिंग माय पॉइंट, है ना। So drying of the tendu leaves, हाँ, the sale of the tendu leaves is the major source of income for many people living in the forest. Each bundle approximately contains 50 leaves and if a person works very hard they can perhaps collect as many as 100 bundles in a day. मतलब आप देखिए कि 50 लीव्स का एक बंडल है, 50 लीव्स का एक बंडल है साहब, ठीक है, है ना। और फिर 100 बंडल्स ये बना सकते हैं। 100 बंडल्स का मतलब क्या होगा, 100 इंटू 50 कर दीजिए साहब, तो कितने हो गए साहब, है ना, 5000 लीव्स के आसपास कलेक्ट कर पाते थे। बच्चे हो गए, बूढ़े हो गए, औरतें हो गई, ये सब जाके ये पत्तों को कलेक्ट किया करते थे, फिर बाजार में बेचा करते थे, जिनका इनका घर बार चलता था साहब, ठीक है। अंग्रेजों के आके इसके बाद इसके ऊपर बहुत बड़ा इंपैक्ट कराया साहब, ठीक है। उसी तौर के ऊपर आपको यहाँ पे एक फोटोग्राफ दिया गया है, bringing grain from the threshing grounds to the field, the man are carrying grain in the basket from the threshing fields, man carry the basket slung on a pole across the shoulder while women carry baskets on their head साहब, ठीक है ना। तो अगर आप देख रहे हो यहाँ पे इनको कंधों के ऊपर आपको बास्केट्स दिखेंगे, uh, if you can see over here, ये रहा साहब, ठीक है ना। ये बास्केट्स, uh, ये लोग है ना थ्रेशिंग से लेके आया करते थे, खास करके जो गेहूँ होते थे, गेहूँ गेहूँ का थ्रेशिंग करना पड़ता है, तो ये छोटी मोटी चीज़ें आपको फॉरेस्ट के अंदर मिलती रहेगी साहब, ठीक है। तो कहने की बात मेरी ये थी कि जब जब आप फॉरेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन के पर्सपेक्टिव से इतिहास को देखते हो तो आपको पता होना चाहिए कि ब्रिटिशर्स ने जो इंडिया में कानूनी पद्धति को इम्प्लीमेंट कराया था उसके कारण क्या-क्या चीज़ें होने की शुरुआत होती है। गेटिंग माय पॉइंट, है ना। तो आपको पहला क्वेश्चन जो पूछा गया है, पहला क्वेश्चन अगर आप देखोगे तो पूछा गया है discuss how the changes in the forest management in the colonial period affected the following groups of people साहब, ठीक है। फॉरेस्ट का जो मैनेजमेंट था जो कॉलोनी के पीरियड के अंदर किस तरह से लोगों को अफेक्ट करता है, कैसे अफेक्ट करता है, वो पूछा गया है। गेटिंग माय पॉइंट, है ना। और उसके अंदर अगर आप समझने की कोशिश करोगे, सबसे पहला इंपैक्ट जो है वो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स के ऊपर और जंगल के अंदर रहने वाले जो लोग थे, खास करके नोमेडिक एंड पेस्टोरलिस्ट कम्युनिटीज थी, उनके ऊपर बहुत बड़ी मात्रा में पड़ेगा साहब, ठीक है। तो उसके ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे, will be discussing on that point, क्योंकि एनसीईआरटी के अंदर जो जो टॉपिक्स दिए गए हैं वो तो मैं आपको पढ़ाता ही हूँ साहब, ठीक है, है ना। तो आज के क्लास के अंदर हमने क्या पढ़ा, आज के क्लास के अंदर हमने पढ़ा सबसे पहले कि डिफॉरेस्टेशन का रिवीजन किया, वी हैव डिस्कस कि how the deforestation took place. उसके बाद जब हमने सेकंड पॉइंट्स को पढ़ने की कोशिश की तो मैंने आपको बताया कि इंडिया के अंदर फॉरेस्ट्री को इंट्रोड्यूस किया गया, कमर्शियल फॉरेस्ट्री की तरफ इंडिया को लेके जाया गया। Over a period of time scientific forestry का नाम देते हुए इंडिया की जो ट्रेडिशनल फॉरेस्ट्री है उसको इन्होंने पूरी तरह से बदलने की कोशिश की। प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट की डेफिनेशन दी गई, रिजर्व्ड फॉरेस्ट की डेफिनेशन दी गई। उसके बाहर आया करता था विलेज फॉरेस्ट, कौन सा था?
विलेज फॉरेस्ट। तो थ्री टायर फॉरेस्ट की डेफिनेशन मिलेगी। ये कहाँ से थी? फॉरेस्ट राइट एक्ट ऑफ 1878 के हिसाब से ये डेफिनेशन है साहब, ठीक है। This is the definition of the forest research या फॉरेस्ट राइट एक्ट ऑफ 1878, उसके हिसाब से थी। एंड फाइनली हमने आपको ये बताया कि how the lives of the people were affected, how the lives of the people were affected साहब, ठीक है, है ना। तो इतना रखते हैं आज के क्लास के अंदर। ऑलमोस्ट एक घंटा हमने डिस्कस किया है, we have discussed in and around hour, और एक घंटे के अंदर मैंने आपको ये समझाने की कोशिश की है कि किस तरह से कॉमन मैन की जो लाइफ है वो फॉरेस्ट्री के कारण इम्पैक्ट होती है, किस तरह से उनको परेशान किया गया है, ठीक है। अब कल के क्लास के अंदर जब मैं आपको मिलूंगा, tomorrow when I will be meeting you, tomorrow I will be discussing about how the forest rules affect cultivation साहब, ठीक है। जंगल के अंदर जो कानून आए उसकी इंपैक्ट कल्टीवेशन के ऊपर क्या होती है, याद रखेगा साहब, ठीक है। अभी हमने क्या देखा है, life of the people got affected, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है आपको, ठीक है। अभी हमने देखा है कि आपके जो जंगल में रहने वाले जो लोग हैं उनके ऊपर क्या इंपैक्ट होती है, इफ यू कैन सी, ये हमने पढ़ा है 2.1 के अंदर साहब, ठीक है। अब मैं आपको बढ़ाऊंगा कि कैसे जंगल के कानून के अंदर खेती के ऊपर इंपैक्ट होती है, कल्टीवेशन को कैसे चेंज किया गया है, और कमर्शियलाइजेशन ऑफ प्लांटेशन एग्रीकल्चर जो है वो कैसे बढ़ता है, how the commercialisation will be increasing साहब, ठीक है। तो will be discussing on 2 points, ये दो पॉइंट्स के ऊपर मैं आपको डिस्कस कराऊंगा आज के क्लास, अ, कल के क्लास के अंदर, और फिर उसके ऊपर आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो ये चैप्टर का हमारी लीनियरिटी बनी रहेगी, वे आई मेक श्योर कि हमारी लीनियरिटी टूटे ना, और हो सके उतनी कॉम्प्रिहेंसिव वे के अंदर हम लोग हिस्ट्री को पढ़ने की कोशिश करेंगे साहब, ठीक है। तो ये चैप्टर को यहाँ पे कंक्लूड करता हूँ। मैं आपको वेलकम करूंगा कि आप जुड़िए हमारे साथ on the Unacademy plus platform. I still, uh, I am still saying कि आपको रिग्रेट नहीं होगा। आप सब्सक्रिप्शन लेने के लिए 10% discount code PNLIVE use कर सकते हो। और आपके लिए दूसरा एडवांटेज ये होगा कि आज अगर सब्सक्रिप्शन लेते हो बिफोर थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर, तो आपके सब्सक्रिप्शन के अंदर जीएस और ऑप्शनल दोनों कवर हो जाएगा। आपका एक ही सब्सक्रिप्शन है जीएस और ऑप्शनल के लिए, और एक साल, दो साल, तीन साल का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए PNLIVE referral code use करिए, 10% डिस्काउंट को गेन करिए। कोई भी क्वेरी होगी तो ज़रूर से हमको पूछिएगा। अनअकैडमी की एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए, वहाँ पे मैसेज विंडो आती है, वो मैसेज विंडो के ऊपर मैं अवेलेबल होता हूँ। Anything that can be possible from my side, uh, I'll, I'll try to help you out and will make sure कि आपकी जो प्रिपरेशन की जो जर्नी है उसको हम लोग स्ट्रीमलाइन करते हुए बहुत एफिशिएंटली और बहुत ही मैं कहूँगा कि कॉम्प्रिहेंसिवली तैयारी करें, ठीक है। Like, share and subscribe to this platform my friends. Let us conclude the class today. Tomorrow I will start with the how forest will be affecting the cultivation life, and I am concluding, uh, in this session, and, uh, I will see you tomorrow. Please take care, stay safe and keep studying.